जय हिंद दोस्तों, आप सभी का FD CLASSES में स्वागत है। आज हम 21 अप्रैल को जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे उन सभी क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट जरूर कर दिया करें। यदि आप हमारी वीडियो में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए आज का पहला प्रश्न देखिए, विश्व लीवर दिवस कब मनाया जाता है? तो इनका सही आंसर होगा हर साल 19 अप्रैल को विश्व लीवर दिवस मनाया जाता है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। लीवर के स्वास्थ्य के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 19 अप्रैल को विश्व लीवर दिवस मनाया जाता है। विश्व लीवर दिवस 2023 की थीम है लीवर हेल्थ फॉर ऑल है। याद रखेंगे, इनके थीम को भी, इनसे भी क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। लीवर समग्र स्वास्थ्य और तंदुरुस्ती को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इनकी देखभाल करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। लीवर की समस्याओं के कुछ सामान्य लक्षण जिसमें थकान, पीलिया, पेट में दर्द और सूजन शामिल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में भारत सरकार ने स्वच्छ गंगा मिशन के लिए कितनी परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो इनका सही आंसर होगा 8 परियोजनाओं को मंजूरी दी है। ध्यान देंगे, भारत सरकार ने स्वच्छ गंगा मिशन में तेजी लाने के लिए 8 नई परियोजनाओं को मंजूरी दी है, जिसमें लगभग 638 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्देश्य सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर, नदी के किनारे के विकास और नदी की सतह की सफाई में सुधार करना है। नई स्वीकृत परियोजनाओं को उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल सहित कई राज्यों में लागू किया जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में इस्पात मंत्रालय द्वारा भारत इस्पात 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा मुंबई में इनका आयोजन किया जाएगा। याद रखेंगे, इस्पात मंत्रालय मुंबई में 19 से 21 अप्रैल 2023 तक एक प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी और सम्मेलन भारत इस्पात 2023 का आयोजन करने के लिए तैयार है। इस कार्यक्रम का आयोजन वाणिज्य मंत्रालय और फिक्की के सहयोग से किया जाएगा। याद रखेंगे, वाणिज्य मंत्रालय और फिक्की के सहयोग से किया जाएगा। सम्मेलन में उच्च स्तरीय मुख्य वक्ता, तकनीकी सत्र और पैनल चर्चा शामिल होगी। अगला प्रश्न देखिए, 2023 पुरुषों की हॉकी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी की मेजबानी किस राज्य को दिया गया है? तो इनका सही आंसर होगा तमिलनाडु राज्य को दिया गया है। याद रखेंगे, 2023 पुरुषों की हॉकी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी की मेजबानी तमिलनाडु राज्य को दिया गया है। याद रखेंगे, 2023 पुरुष हॉकी एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी की मेजबानी चेन्नई, भारत में आयोजित की जाएगी।
एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी हर दो साल में आयोजित की जाती है और भारत ने 2011 और 2016 में दो बार टूर्नामेंट जीत हासिल किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। हाल ही में दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में किसे शामिल किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा भारत को दुनिया के सबसे अधिक आबादी वालों के देशों में शामिल किया गया है। याद रखेंगे, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष ने नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत एक दशमलव उनचालीस अरब लोगों की कुल आबादी के साथ दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में चीन से आगे निकल गया है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की the state of world population report 2023 में भारत की जनसंख्या चौदह सौ अट्ठाईस दशमलव छः मिलियन है, याद रखेंगे, जबकि चीन की जनसंख्या चौदह सौ पच्चीस दशमलव सात बिलियन है। दोनों को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडर ट्वेंटी फीफा विश्व कप का मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इनका सही आंसर होगा अर्जेंटीना में अंडर ट्वेंटी फीफा विश्व कप का आयोजन किया जाएगा। चलिए याद रखेंगे, अर्जेंटीना अंडर ट्वेंटी फुटबॉल विश्व कप की मेजबानी करेगा। इसने इंडोनेशिया का स्थान ले लिया है जो पहले इसकी मेजबानी करने वाला था। याद रखेंगे, इससे पहले इंडोनेशिया में होने वाला था। फीफा ने 29 मार्च 2023 को इंडोनेशिया को मेजबानी के रूप से हटाने की फैसला की है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। आठवीं भारत थाईलैंड रक्षा वार्ता कहाँ आयोजित की गई है? तो इनका सही आंसर होगा बैंकॉक में की गई है। याद रखेंगे, आठवीं भारत थाईलैंड रक्षा वार्ता 20 अप्रैल 2023 को बैंकॉक में आयोजित किया गया है। रक्षा मंत्रालय में विशेष सचिव निविता शुक्ला वर्मा थाईलैंड के रक्षा उप स्थायी सचिव जनरल नुचित श्रीवांसु के साथ बैठक की सह अध्यक्षता किया है। वार्ता के दौरान वे रक्षा सहयोग की समीक्षा करेंगे और द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के लिए एक नई पहलों का पता लगाएंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए। हाल ही में रक्षा संबंधों को बढ़ावा देने के लिए किन दो देशों ने समझौता किया है? तो इनका सही आंसर होगा भारत और कनाडा के बीच रक्षा संबंधों को बढ़ावा देने के लिए हस्ताक्षर किए हैं। याद रखेंगे, भारत और कनाडा ने अपने रक्षा संबंधों को बढ़ाने के लिए एक समझौता किया है। समझौते में सैन्य अनुसंधान और विकास पर सहयोग करने के साथ साथ रक्षा प्रौद्योगिकी पर सूचना साझा करना शामिल है। दोनों देश संयुक्त सैन्य अभ्यास और प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करने के लिए प्रतिबद्ध हैं। रक्षा समझौते का उद्देश्य भारत और कनाडा के बीच आर्थिक संबंधों को गहरा करना भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दो दिवसीय बाजरा महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा दो दिवसीय बाजरा महोत्सव राजस्थान में आयोजित किया गया है। याद रखेंगे, राजस्थान के जोधपुर में इसका आयोजन किया गया है, इंपॉर्टेंट है।
जोधपुर में 20 अप्रैल 2023 से बाजरा की विविधता दिखाने और टिकाऊ कृषि को बढ़ावा देने के लिए दो दिवसीय बाजरा महोत्सव की मेजबानी कर रहा है। इस कार्यक्रम में बाजरा के पोषण, पर्यावरण और आर्थिक लाभों पर प्रकाश डालने वाली प्रदर्शनी, सेमिनार और सांस्कृतिक कार्यक्रम शामिल होंगे। अगला प्रश्न देखिए, लता मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा लता मंगेशकर पुरस्कार से आशा भोसले को सम्मानित किया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। चलिए, महान गायिका आशा भोसले को लता मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। परिवार और ट्रस्ट ने लता मंगेशकर की याद में पुरस्कार की स्थापना की, जिनकी मृत्यु 6 फरवरी 2022 को हुई थी। उन्हें 24 अप्रैल 2023 को उनके पिता और थिएटर संगीत के दिग्गज दीनानाथ मंगेशकर के स्मृति दिवस पर मान्यता मिलेगी। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रतिष्ठित संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा सोनम वांगचुक को प्रतिष्ठित संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। याद रखेंगे, सोनम वांगचुक को समाज में उनके योगदान के लिए प्रतिष्ठित संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वह आइस स्तूप परियोजना पर अपने काम के लिए सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं। उनका उद्देश्य हिमालय में पानी की कमी को दूर करना है। याद रखेंगे, संतोकबा मानवतावादी पुरस्कार उन व्यक्तियों को मान्यता देता है जिन्होंने शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा और सामाजिक कल्याण के क्षेत्र में समाज में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पिछले वीडियो में हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि डिजिटल हेल्थ समिट 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा गोवा में डिजिटल हेल्थ समिट 2023 का आयोजन किया गया है। अब आपके लिए आज का प्रश्न है, महिला सशक्तिकरण के लिए भारत ने यूएन की संस्था को कितने रुपए दान किए हैं? तो इनका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।